हाई वेल्कम तो मैं चैनल इस बड़ी में सॉल्व करें कुर्शन नमबर 10 अब्जर्व दी फॉलिंग पैटर्न तो इस पैटर्न को हमें अब्जर्व करना है and find the values of each of the following तो ध्यान दीजिएगा कि जब भी किसी आप पैटर्न को अब्जर्व करिएगा तो उसमें देखिएगा कि जैसे जैसे वो पैटर्न नीचे जा रहा है कौन से नमबर्स कांस्टेंट है उसको पहले ध्यान दीजिए तो मैं उसको यहाँ पर रेट डॉट से दिखा दूँगा ठीक है तो पहले रेट से दिखाते हैं उन सभी नमबर्स को जो कांस्टेंट है देखिए आपर यहाँ पर यह जो यह जो 1 है पहले नमबर सुरू से दिखते हैं आपर 1 upon 6 जो है 1 upon 6 यहाँ भी है 1 upon 6 यह भी है फिर अगेन 1 upon 6 है मतलब कि यह चेंज नहीं हो रहा ठीक है यह ध्यान दिजिए यह नमबर भी 1 upon 6 है तो यह नमबर्स चेंज नहीं हो रहा है और आपका यहाँ पर देखिए यह 1 यह 1 चेंज नहीं हुआ यह यहीं पर है 1 है यह भी 1 है यह 1 है और आपका इसमें भी बहुत सारी नम्र शुझ नहीं हो रहिए, जैसर कि टू चेझ नहीं हो रहा है टू आत्ति पैटर्ण ये पैटर्न आपका देख रहा है बल्कुल कॉल without dark है यह 2 है यह 3 हो गया 4 हो गया ठीक है यहाँ भी देखिए यह 1 2 3 4 यहाँ भी देखिए यह चेंज हो रहा है यह 1 2 3 and 4 मतलब कि जो चेंज हो रहा है वो मैंने green से किया है और जो चेंज नहीं हो रहा red spot है वो मतलब कि constant है वो चेंज नहीं हो रहा है चलिए अब solve करते हैं तो हमारे पास question है find the value जाफी जो following हमें यह find करना है तो यहां पर actually जो pattern दिया हुआ है इसमें क्या कह रहा है तो इसके value इतना है one square plus two square किया गया है तो इतना आ रहा है मतलब देखिए one square plus two square तो यहां पर two काफी important है देखिए two में क्या कर रहा है one upon six constant है सब देखिए two यहां पर है तो two यहां पर है यहां पर one था यहां पर one था यह three है तो यहां पर देखिए three है four है four है तो four है मतलब कि जो change कर रहा है न वो depend करता है कि last में क्या है मतलब यहां पर क्या है वान है यहां पर तो यह वन हर जगा यूज किया है ग्रिन में ग्रिन वाले में दिखेगा यदि यहां पर वन है तो ग्रिन वाले में वन यूज किया है तो ग्रिन वाले में टू यूज किया है थ्री है तो ग्रिन वाले में थ्री यूज किया गया है फ और चलिए यहां पर सॉल्व करते हैं क्यूस्टन वन एक अदिन टू लिख देते हैं आपर कि अदिन टू गिवन पैटर्ण कि अधिन टू दिन गिवन पैंटर्ण हमें मिलेगा वन स्क्टassung क्लस्सकॉलार प्लस त्रीस्क्रट प्लस्ट क्लस्ट Gardag प्लस्ट टाण डॉट्स डेन स्क्ट इस ग Ondus वनी उपस्क्रेस मेरा निया करेंगे उसके बाद यह वहला प्रॉर लगाते हैं 6 और उसके बाद गोर रहा है मतलब की यहांप उसकर करेंगे में बट इन तू इन ब्रेकेट पहले वाटेट्वी प्लस वन मतलब 10 प्लस और तरह करेंगे हैं प्लस 1 तो constant है अब इसी को solve कर लेंगे तो हमारा answer आजाएगा तो देखते हैं यहां पर 10 होगा तो 10 ही होगा इंटू यह कितना 10 प्लस 1 11 हो जाएगा इंटू यह 2 इंटू 10 मतलब 20 हो जाएगा 20 में 1 एड़ करेंगे 21 हो ठीक है सिक्स को कड़ाते हैं आपर तो 2 3 जा 6 2 5 10 और यहां 3 बंज़ा 3 एंड यहां पर होगा 37 21 ठीक है तो अब यह आगे हमारा 5 बंज़ा 55 इंटू 7 तो यहां पर मिलेगा हमें 55 इंटू 7 कर लेते हैं तो 75 जा 35 का 5 3 कर योफर एंट 75 35 35 एंट 3 38 यह मिलेगा 385 तो 385 इस यूर अंसर अफ़ फॉस्ट वेशन ओगे यहां पर सिकंड करते हैं सिकंड में दिखे स्टार्टिंग जो है 1 स्कार 2 स्कार 3 स्कार 4 स्कार छोड़ दिया है ठीक है और यहां पर 12 स्कार तक किय है तो हमें यहां पैटरन जो बना है वह हमेशा वन से स्टार्ट हो करके लास्ट एंट तक गया है तो हम क्या करेंगे यहां पर कि सेकेंड में हम क्या करेंगे कि इसमें कुछ एड कर देंगे कुछ सब्रेट कर देंगे मिन्स 5 इसकार प्लस 6 इसकार प्लस 7 इसकार प्लस डॉट डॉट कर देते हैं ठीक है फ्लस 12 इसमें जो है क्या करेंगे हम इसके सुरू में आइड कर देते हैं 1 से 4 तक और last में क्या करेंगे minus कर देंगे तक हम exactly same रहेगा वही वाला ठीक है तो इसको मतलब कि हमें इस pattern में बनाना है 1 से start करके बनाना है इसलिए हम क्या करेंगे 1 square plus 2 square plus 3 square plus 4 square मने 4 square तक हम क्या करेंगे इसमें add कर देते हैं plus और जो आगे वाला है वो तो है 5 square plus 6 square plus 7 square plus dot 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 plus कहा तो हो जागा 12 square तक अब इसमें से minus कर देंगे कितना यहां से लेकर के और यहां तक जो हमने extra add किया था इसको minus कर देंगे तो minus करेंगे तो यहां मिलेगा 1 square plus 1 square plus यह हो जाएगा 2 square plus 3 square plus 4 square plus 4 square तक मानस करेंगे कि बनाना तो यह हो गया हमारा 4 square right ओके आप क्या करना होगा formula apply कर दीजिए तो इसको हम प्रहसा उपर कर लेते हैं अब solve करते हैं यहां पर हो जाएगा यहां देखिए यहां से लेकर के और यहां तक यह 1 से 1 का square plus 2 का square और अप्टू 12 का square तक है इसका मतब कि उपर वाल जो pattern है वो apply कर सकते हैं यहां पर होगा 1 upon 6 ठीक है और 12 तो हमाइड कर रहा है तो यहां देखिए यहां क्या लगा था 10 10 प्लस 1 किये थे बतल यहां भी करेंगे क्या 12 इंटू ब्रेकट में करेंगे 12 प्लस 1 ठीक है फिर देखिए मटपलाई किया गया था मटपलाई कर लेते हैं सरी यह आपकर ब्रेकट है यहां पर हो जाएगा 2 टाइम्स ब्रेकट में 2 टाइम्स 10 था है आपर मतलब यहां पर हो जाएगा 12 प्लस 1 था 1 तो constant है यहां पर ओके यहां लिए पहले बाला माइनस अब इसमें भी वही करना पड़ेगा तो इसमें भी 1 upon 6 करना पड़ेगा सुरी सुरी में 1 upon 6 और इन ब्रेकट यहां पर करेंगे देखे 4 है यहां पर करेंगे 4 इन्टू 4 प्लस 1 इन्टू अब यहां पर ब्रेकट में करेंगे 4 इन्टू 2 यहाँ पे कर लेंगे थोड़ा से हम इसको ओके यहाँ पर कर लेते हैं 4 x यहाँ पर देखना होगा दिहां से क्या करना है 2 x 10 करना है मतलब कि 2 x 4 करेंगे यहाँ पर ठीक है जैसा पैर्टर्न है वाई सी हमें एपलाई कर दो सहिर हेगा 2 into 4 plus 1 कर लेंगे ठीक है अब यहां solve कर लेते हैं इसको देखे 1 upon 6 multiplied by यहां पर हो जाएगा 12 सबको open कर लिजे यह हो जाएगा 13 into यहां हो जाएगा 12 24, 24, 125 minus 1 upon 6 multiplied by यह हो जाएगा 4 into 415 हो जाएगा into 248 और 1 9 ओके तो अब यहां पर क्या करेंगे कि solve कर लेते हैं तो मिलेगा हमें 6 बंजा 6 6 to 12 and यहां हो जाएगा 2, 3 जा 6 and 2, 2 जा 4 and 3 बंजा 3 and 3, 3 जा 9 solve को लेजे देखिया होगा 25 into 2 50 हो जाएगा 15 into 13 तो 13, 5 जाएगा कितना होता है 65 means 6, 5, 0 हो जाएगा minus किवल 2 बचा और 5 and 3 बचा है मतलब कि 5 जा 10 10, 3, 30 minus करेंगे 13 तो यहां पर जाएगा 620 this is your right answer तो यहां पर जो यह किया गया है यह actually sum of sum of squares of first and natural numbers का formula है तो होब की समझ में आ गया होगा आको thank you so much for watching खोगी बाएगा 3 झाल झाल